पहले रहीम के बारे में जानना चाहिए रहीम का जनम तो 17 दिसंबर 15 शपन को लाहोर में हुआ था उनका पूरा नाम अब्दुल रहीम कान काना है उनके पिता का नाम बैर मक्खान माथा का नाम सुल्थाना बेगम था रहीम सचई बरवई नाई का बेद शुरूंगार सोर्टा आदी इनकी प्रसिद्ध रचना ये है इनके काव्य में नेती, भक्ती, प्रेम, शुरूंगार और सुन्दर समाविश हुआ है पहले दोहे को पड़ेंगे, बाद में उसका भावार सीखेंगे पहला दोहे में तरवर फल रही काथे, सरवर पिय ही नापान कहें रहेम परखाज हेत संपती सांज ही सुझान जो रहीम उत्तम प्रक्रती का करी सकत कुसंग, चंदन विशव्याप्त नही, लिप्टे रहत भुजंग रहीमन देख बड़ेंगो लगूना दीजिये ढारी जहां काम आवई, सुईी कहां करई तलवारी बड़े बड़ाई ना करई, बड़े ना बोले बोल रहीमन हीरा कब कहें, लाक ठका मम मोल पहले डोहे यह है, तरोवर फल नहीं काते, सरवर पिय ही ना पान कहें रहीम, परखाज हेत, संपती, सच्छाही, सुझान इसका अर्थ होता है, रहीम कहते है कि जैसे पेड अपने फल कुद नहीं काते और सरोवर अपना पानी कुद नहीं पीते वैसे ही सज्जन दूसरों के कल्यान के लिए संपती का संग्रह करते है दूसरे दो हैं, जो रहीम उत्तम प्रकृती, का करी सकत कुसंग चंदन विश्व्यापती नहीं, लिप्टे रहत पुजन इसका बावर्थ है, रहीम कहते है कि जो व्यक्ती अच्चे स्वबाव का होता है बूरी संगत उसका कुछ नहीं विघाट सकता जैसे चंदन के पेट से सांप लिप्टे रहने पर भी चंदन में उसका विश्व्यापती नहीं होता इसका बावर्थ है, रहीम कहते है कि रईश और बड़े लोगों को देख कर चोटे और साधारन लोगों को चोड मत दीजिये या तिरसकार मत कीजिये क्योंकि जहां सुई काम आती है, वहां तलवार क्या कर सकती है चोटा दोहे में बड़े बड़ाई ना करे, बड़े ना बोले बोल रहीमन हीरा कब कहें, लाग टका, ममू, मोल इसका बावार्त होता है, बड़े लोग ना ज्यादा बोलते है ना हे अपनी प्रशमसा करते है रहीम कहते है कि हीरा कब कहता है कि उसका मोल्य लाग मुद्राये है इसका आशे, चाद्र इन दोहं के द्वारा, सज्जनों तता महान लोगों का स्वभाव समझ सकते है इसे प्रकार, छोटे तता साधारन वस्तुओं के महत्वकी जानकारी प्राप्त कर सकते है मुद्ध्र लूट सबस्क्राइ В